समाज में कई चीज़ें ऐसी होती है जो काम करते हैं और उनका नाम नहीं होता है या नाम होता है। वैसे ही अभी हम एक व्यक्ति से मिला रहे हैं, Nmo के संस्थापक हैं, Nmo. अभी इसके बारे में क्या करती है ये संस्था संगठन, उसके बारे में हम जानेंगे धनाकर ठाकुर जी से, जिन्होंने इसकी शुरुआत की थी 1977 में। हम अभी पूछेंगे। पहले तो बहुत स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है आपका धनाकर, Dr Dhanakar Thakur जी।
नमस्ते।
और मैं पहले व्यक्तिगत परिचय पूछ लेता हूँ और उसके बाद मैं मुद्दे पे आ जाऊँगा। कुछ देर में संक्षिप्त में सारी बातें आ जाएगी।
ठीक है
तो जी पहले तो पढ़ाई कहाँ से की है सर आप?
जी। मैं रांची विश्वविद्यालय से आईएससी किया, मैट्रिकुलेशन फारबिसगंज से किया, फारबिसगंज अररिया ज़िले में है।
हम्म हम्म उसके बाद इंटर के बाद?
इंटर में रांची यूनिवर्सिटी में हाईएस्ट नंबर था मेरा प्री मेडिकल टेस्ट में।
जी।
यहीं बीसी राय जो है सेमिनरी स्कूल है, उसी में मेरा सेंटर था।
हम्म
और इसके बाद मैंने दरभंगा जाना पसंद किया क्योंकि वो संस्कृति का गढ़ है।
हम्म हम्म
वहीं से मैंने एमबीबीएस किया, फिर एमडी किया जनरल मेडिसिन में, इसके बाद चाइल्ड, हाँ डीएमसीएच, फिर डीसीएच किया चाइल्ड में, यानी दोनों विषय में किया।
कॉलेज डीएमसीएच क्या? हम्म हम्म
फिर डॉक्टर के के सिन्हा हमारे यहाँ के टॉपर थे रांची में, तो उनके साथ मैंने आ, कई किताबें न्यूरो साइंसेस की एडिट की एमडी करने के पहले।
हम्म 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 हम्म
बाद में फिर ईस्टर्न इंडिया का मैंने ये किया। फिर थोड़ी दिन तक कोल इंडिया लिमिटेड में मैंने काम किया रांची में, बिहार स्टेट हेल्थ सर्विसेज में, मेकॉन लिमिटेड में।
ठीक है
संप्रति मैं चार मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ा चुका हूँ।
जी।
अभी बरेली के रोहिलखंड मेडिकल कॉलेज में मेडिसिन का मैं एसोसिएट प्रोफेसर हूँ।
हम्म जी। Nmo से हमको ज़रा समझाइएगा, Nmo का क्या काम है और ये कब से काम कर रही है?
ये जब मैं फोर्थ ईयर का स्टूडेंट था 1977 में, तो उसी समय में मैं छात्र नेता हो गया था, क्योंकि मेरी अपब्रिंगिंग को ऐसे थी कि मेरे घर में, बल्कि यहाँ कैलाशपति मिश्रा जी थे जो राज्यपाल वगैरह हुए, मेरे घर में थे, प्रचारक रहते थे संघ के, तो उनकी गोद में जनार्दन तिवारी मेरे घर में रहते थे जब मेरा जन्म हुआ।
हम्म हम्म हम्म
मेरे पिताजी संघ चालक थे, अड़तालीस में जेल में गए थे।
हम्म
फिर ABVP में, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में भी मैंने काम किया।
हम्म
तो मेरे पास काम करने का एक, और कहना चाहिए कि विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो बना उसमें मैं सात साल का था, साढ़े सात साल का था, मैं पैसा जमा करता था उसके लिए, चंदा स्टाम्प बेच करके, और सात वर्ष के उम्र से मैं आज तक वैसे ही काम कर रहा हूँ।
हम्म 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 अच्छा अच्छा।
आप समझिए तो जन्म मेरा 1955 में, 55 में हुआ, सतहत्तर बाईस साल की उम्र में हुई।
आपका जन्म का ईयर क्या? और इसकी स्थापना 1977 में किसने की?
हाँ, मैंने ही की, और वो ऐसे ही नहीं हुआ ऑल ऑफ सडन।
आपने की या?
मैंने पहले गोविंदाचार्य को कहा, उस समय हमारे छात्र प्रभारी थे, संघ प्रचारक देव जी थे, उन्होंने कहा गोविंदाचार्य से बात करो।
हम्म हम्म
मैंने गोविंदाचार्य को कहा कि विद्यार्थी परिषद में, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का काम हम करते हैं, ठीक है, लेकिन एक जो मेडिकल स्टूडेंट है वो समझिए डॉक्टर ही होगा, दूसरा नहीं होगा, एक आध कोई बन गया इधर उधर, इसलिए उसके लिए आपको अलग ढंग से सोचना होगा।
हम्म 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 हाँ।
बोले आप हमको लिख करके दो, तो मैंने ड्राफ्टिंग की और उनको भेजी।
हम्म
उन्होंने बम्बई में उसकी एक समिति में विचार किया, फिर हमें कहा उस समय में अब सतहत्तर में जो चुनाव वगैरह हो गया तो सुशील कुमार मोदी बिहार के जनरल सेक्रेटरी हुए अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के, तो वो जहाँ चुने गए वहीं पर हमारी मेडिकोज की पहले एक मीटिंग हुई जो थी, उसमें वो नहीं थी Nmo की नहीं, जो मेडिकल स्टूडेंट वहाँ उस कॉन्फ्रेंस में दरभंगा में आए थे।
हम्म हम्म। Nmo की? अच्छा अच्छा मेडिकल। हम्म। हम्म हम्म।
और इसके बाद गोविंदाचार्य जी को मैं अपनी शाखा में ले गया, अभी भी दरभंगा मेडिकल कॉलेज में उस संघ की शाखा लगती है, वहाँ मैं रज्जू भैया को भी ले जा चुका हूँ, मदन दास देवी को भी ले जा चुका हूँ उस शाखा में।
जी जी।
और उस शाखा ने नेपाल के प्राइम मिनिस्टर को भी वहीं पर ट्रेन किया, डॉक्टर तुलसी गिरी को। आप सुन, अभी सी एन गुप्ता जी वहाँ के एमएलए हैं, देवरंजन बीच में एमएलए, छपरा के एमएलए हैं, हमसे सीनियर थे, खैर एनीवे। तो मेरे पास काम करने का एक बैकग्राउंड था। और जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस यहाँ उस समय में थे, Nalanda medical college, Shri Krishna medical college, Dhanbad था, तो इन सबों के सरकार के टेक ओवर के लिए हम गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज वालों ने एजिटेशन किया था।
हम्म हम्म।
तो मैं लहरियासराय सेंट्रल जेल में मैं नौ दिन रहा हुआ हूँ।
लहरियासराय समस्तीपुर, दरभंगा, दरभंगा लहरियासराय स्टेशन है।
जेल दरभंगा, दरभंगा में लहरियासराय जो जेल, जेल है, लहरियासराय स्टेशन भी है, कलेक्ट्रेट ये सब जेल वही है।
हम्म हम्म।
तो मैं उसमें 108 मेडिकल स्टूडेंट के साथ मैं उसमें रहा हूँ।
अच्छा।
तो मतलब मेरी एक नेता के रूप में, छात्र नेता के रूप में फर्स्ट एमबीबीएस से मेरी पहचान थी।
हम्म हम्म।
मैंने आज के दिन में आपको ये सुनकर आश्चर्य लगेगा कि Nmo बनने के पहले अब्दुल बारी सैदकी जो आज इतना बड़े नेता हैं, हमसे एज में दो चार साल बड़े होंगे, वो हमारे टीचर सी एन यादव का और पानी का देख करके बोले कि ज़्यादा पानी चल रहा है, तो मैं उनका हाथ ऐसे पकड़ के कहा चलिए स्टोर में, वहाँ देखिए, आपका काम ये देखना नहीं है।
थोड़ा जी जी।
बाद में डॉक्टर ब्रह्मानंद सिन्हा हमको बुलाए तो वो भी हमको जानते हुए, जयप्रकाश जी के जो साथी थे पंडित रामनंदन मिश्रा, उनको मैं, मेरा ड्यूटी था उनको अखबार पढ़ के सुनाना, और वो मुझे बहुत मानते थे सोशलिस्ट का मतलब आरएसएस हो या सोशलिस्ट हो, कोई भी काम का, कर्पूरी ठाकुर हो, सारे नेताओं को मैंने अपने छोटे जीवन में देखा है।
हम्म। हम्म हम्म। मैं जी।
और मेरा जो बैकग्राउंड था तो मुझे ऐसा लगा कि मेडिकल सब बहुत बड़ा फील्ड है, यहाँ पर स्टूडेंट को चैनलाइज कैसे किया जाए।
हम्म। हम्म।
तो जब मैंने बात किया तो वो कहे कि आप बनारस चलिए, अखिल भारतीय अधिवेशन है, मैं वहाँ गया।
अच्छा। ये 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 किसने कहा है बनारस संघ के प्रचारक?
गोविंदाचार्य जी हमको बोले, जब उनको संघ के प्रचारक थे बिहार के उस समय पूरे, और स्टूडेंट विंग के इंचार्ज थे।
तो उस समय तो ये प्रांत बट गया होगा गोविंद बिहार
नहीं नहीं, उस समय एक ही प्रांत था, प्रांत प्रांत बहुत बाद में बढ़ा, बिहार झारखंड एक ही की बात कर रहे तो, तो 2000 में हुआ है ना ये सब, अभी तीन में हुआ, 2000 में झारखंड बना और 2005 में उत्तर बिहार बना।
एक ही प्रांत था, अभी तीन प्रांत में होगा। जी जी जी।
तो मैं उस समय कह रहा हूँ, तो उस समय ये डिसीजन हुआ कि चलिए, तो मैं फोर्थ ईयर का स्टूडेंट था और मैं अपना स्पेशल क्लास छोड़कर ही पैथोलॉजी का क्लास, और मैं गया उनकी छुट्टी में, उनकी क्लास थी दुर्गा पूजा उस समय टाइम, दिवाली टाइम में, अब्दुल बारी खां थे हमारे टीचर थे।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो मैं वहाँ गया और मैं वहाँ टेंट टू टेंट घुस करके सारे मैं संपूर्णानंद में, आप यहाँ कौन मेडिकल स्टूडेंट है ये, मेरा एक साथी था जो मर गया, हमसे दो साल जूनियर था, अशोक श्रीवास्तव, पटना मेडिकल कॉलेज का, साहिबगंज में अभी मर गया, वो यंग लड़का था, हमसे मतलब चार साल छोटा था, फर्स्ट है, वो मेरे साथ घूमता था। एक ओम प्रकाश करके था जो कि मुजफ्फरपुर मेडिकल कॉलेज का था, और हमने स्टेट वाइज पूरा में बिना विद्यार्थी परिषद के बहुत प्रचार किए हुए आपको बोलता हूँ, और मीटिंग का सुबह में मैंने रजू भैया को कहा, रजू भैया का बौद्धिक था, मैं पहले से उनको जानता था, भाऊराव देवरस जी को कहा कि आप आइए मीटिंग में, तो अच्छा बाद में आएंगे। खैर जो कुछ हुआ, हमने मीटिंग ली, मीटिंग में डेमोक्रेटिकली पर्चा सबको दिया, नेम क्लास अभी तक है, तुम क्या ऑर्गेनाइजेशन का नाम चाहते हो, वो मीटिंग मैंने ही ली। और वो मीटिंग में मैं वहाँ जनरल सेक्रेटरी बना, और जो रविंद्र केसरी यहाँ थे, प्रेसिडेंट एक डॉक्टर को बनाया जो मर गए, डॉक्टर कृपा शंकर जी सीनियर थे, हम तो स्टूडेंट थे उस टाइम में।
हम्म, हम्म।
इसके बाद जो है सो थोड़ा इनिशियल रेजिस्टेंस विद्यार्थी परिषद के तरफ से आया, लेकिन ये माननीय बाला साहेब देवरस के वीटो से बात खत्म हो गई।
ये,
उनको किसी ने कहा, वो जो बैठ प्रचारकों में कि धनाकर ठाकुर जो है सो राष्ट्रीय सम्मेलन कर रहे हैं, तो माननीय बाला, मेरे क्षेत्र प्रचारक श्री शंकर तिवारी जी ने मुझे ये कहा कि, कि बाला साहेब देवरस ने कहा बैठिए बैठिए, वो कोई नाम नहीं लिए किसने कहा था कि बैठिए बैठिए, अभी वो राष्ट्रीय कर रहा है ना, कल अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन करेगा, आप मदद कर सकते हैं तो करिए, बाला साहेब देवरस जी ने कहा।
हम्म। ये, ये, ये किसने कहा? बाला साहब देवरस तृतीय सरसंघ चालक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ।
हाँ, सरसंघचालक जी ने कहा, हाँ, वो इतना मतलब हमको मानते थे, क्योंकि मैं जब देखिए पाँच नवंबर को Nmo हमने बनाई और उन्नीस नवंबर को साइक्लोन आया आंध्र प्रदेश में। आज का ज़माना नहीं था टीवी व्हाट्सएप का।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैं ती, तीन स्टूडेंट को, जिसमें आपका यहाँ नवादा का वही चंडी के पास का वो था सत्यनारायण करके था, हमसे दो साल जूनियर, और एक इम्फाल का स्टूडेंट था दो साल जूनियर में, सात बोरा दवाई लेके जो आईएमए के द्वारा हमको मिला था, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट अभी मरे हैं श्री रमन प्रसाद सिन्हा, कुछ दिन पहले मरे हैं, तो वो उनको वो लेके मैं गया।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
और आंध्र प्रदेश में जहाँ पर कि दीनदयालपुरम आज बना है, जहाँ पर कि सुबह और शाम में हम दवाई बांटते थे और दोपहर में झोपड़ी बनाते थे।
हम्म, हम्म। तो ये Nmo का ख्याल आपको किस वक्त आया और Nmo किस लिए बना, ये
Nmo का ख्याल इसलिए आया कि जब जेल में थे तो हमको लगा, मैंने चिट्ठी दिया देव जी को कि आज अरुण जेटली और Shushil Modi जेल में रहता था, आप लोग मिलने के लिए आते, तो हम लोग मेडिकल स्टूडेंट हैं, आप लोगों को कोई चिंता नहीं है, हम लोग का क्या प्रॉब्लम है, तो हम लोग अलग ऑर्गेनाइजेशन चाहिए।
हम्म, हम्म।
ये मैंने अंतर्देशी
मतलब मेडिकल स्टूडेंट जी, एक मिनट, ABVP अपनी काम कर रही थी, Nmo के लिए आपने एक पहल किया, पहल
पहल किया, तो मैंने संघ से डायरेक्ट क्षेत्र मांगा, तो उन्होंने कहा कि स्टूडेंट का मामला आप गोविंदाचार्य को मैंने लेटर दे दिया,
अच्छा, तो गोविंदाचार्य जी उस वक्त
प्रचारक थे, पटना के विभाग प्रचारक थे, और उसके बाद उनको जेपी एजिटेशन के बाद उनको जिम्मेवारी विद्यार्थी परिषद में दे दी गई थी।
अच्छा, विभाग प्रचारक, अच्छा, अच्छा, हम्म,
उसके पहले वो विभाग प्रचारक यहाँ के थे, गोविंद अभी भी हैं, अभी भी गोविंदाचार्य जी हैं, स्वाभिमान आंदोलन में हैं, और खुलेआम अब अभी मिले तो सबको बोले कि धनाकर जी बनाए।
पटना का, हाँ अभी भी है। हम्म, हम्म, हम्म,
खैर पटना से तो हमारा बहुत रिलेशन रहा। तो फिर जब गोविंद जी ने इनिशिएटिव लिया, इसके बाद जब वहाँ पर बना के आए, कुछ लोग विरोध भी किए नए चीज़ का जैसा होता है, तो होते होते फिर हुआ कि आप बिहार लेवल पर चलाइए, फिर नेशनल लेवल पर हुआ।
हम्म,
तो लेकिन फाइनल वीटो जो है ना, सो बाला साहब देवरस का पड़ा कि ये ऑर्गेनाइजेशन चलेगा।
अच्छा, तो आपका मनोबल और आपका मनो
श्री शंकर तिवारी मनोबल निश्चित रूप से, क्योंकि मैं आवाजी थट्टे, रज्जू भैया और उसको <clears throat> दत्तोपंत ठेंगड़ी, उस समय के जितने बड़े बड़े लोग थे ना सभी, यहाँ प्रचारक जो अखिल भारतीय जो भी आदमी बिहार में दरभंगा में कहीं आता था मैं उसे बात करता था, मुझे ऑर्गेनाइजेशन चाहिए, बना रहे हैं, कुछ लोग विरोध कर रहे हैं।
हम्म। प्रचारक, ये जितने भी आप नाम ले रहे हैं।
और एक ऑर्गेनाइजेशन जो पाँच नवंबर को बना वो दिसंबर में जाके साइक्लोन का काम कराया। तो उधर से मिलने के लिए हम गए कि हमने कहा कि हैदराबाद में ऑफिस चाहिए, दस हमारे स्टूडेंट आए हुए थे उसमें, सेंट्रल ऑफिस यहीं बनाएंगे।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो हमको वहाँ के प्रांत प्रचार ने कहा आप चले जाइए नागपुर। तो मैं वहाँ गया तो वहाँ बाला साहब देवरस से खापड़ी में वहाँ मिले उनसे, वो मेरा बात 45 मिनट सुने, खाली बोले कि आप केवल संघ के स्वयंसेवक का क्या बात करते हैं, अभी मेरा विजन वही है जो उनका विजन है।
अच्छा। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि जो भी पास करेगा सबको आप लेटर दीजिए समाज सेवा करने के लिए, व्यवस्था मैं करूंगा।
अच्छा, मतलब जो एमबीबीएस करे उसको Nmo के तहत आप ला के काम।
हाँ सबको आप लाइए, आप ये मत सोचिए कौन संघ का है कौन ABVP का है, डोंट डिमार्केट। मैंने 45 मिनट तक मैं बोला और एक ही बात बाला साहेब देवरस ने, वो सुनते रहे मेरी बात को। आप सोचिए एक 22 साल का लड़का एक साठ पैंसठ साल के आदमी से बात कर रहा है।
और वो भी बाला साहब देवरस उस वक्त सरसंघ चालक।
हाँ, जबकि मतलब सब मैंने बीजेपी वाले बहुत थे संख्या में, 77 में जनता गवर्नमेंट था।
हम्म।
तो मेरा 45 मिनट वो बात सुने और मैं सारा चीज लिख के ले गया था, इस ईस्वी में ये होगा, इसमें ये चेंज करेंगे, इसमें ये चेंज करेंगे। उन्होंने केवल एक चीज कहा, आप ये क्यों बोलते हैं जो मेंबर होगा या स्वयंसेवक होगा तो सबको लाना है, मैंने बाला साहब के ऑल परमिशन।
हम्म हम्म।
और ये बात की बात बोले, जब फिर उसमें प्रतिरोध हुआ और इन सब लोगों की तरफ से, तब उन्होंने कहा कि आज वो राष्ट्रीय करता है कल करेगा। यद्यपि देखिए हर संगठन में और हर जगह शंकराचार्य सबके बीच में भी मतभेद चलता है, मतभेद अभी भी है, वो अलग चीज़ है।
हम्म है। हम्म।
हमारे ही बनाए हुए बहुत सारे लोग हैं जो आज सत्ता यहाँ है तो सोचते हैं, लेकिन सरकार यदि कोई गलत काम करेगी तो हम उसका विरोध करेंगे, ये समझिए।
हम्म। हम्म। तो ए बी ABVP और Nmo Shushil Modi से इसमें मतभेद की बातें है या क्या?
देखिए Shushil Modi ने डायरेक्टली कभी विरोध नहीं किया, इनडायरेक्टली चूंकि ABVP के वो सेक्रेटरी थे, उनको लगा होगा कि ये बनने, ये बनने से मेरा घट जाएगा, लेकिन घर का जो मुखिया है संघ का, वो तो सोचता है कि बढ़ जाएगा, क्योंकि जब बाला साहब आए, दरभंगा आए, पटना आए, रांची आए, दरभंगा में हमने 20 प्रोफेसर को जमा कर दिया पॉलिटेक्निक स्कूल में।
कि स्टूडेंट कम जाएंगे? अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
भाऊराव जी बोले कि वहाँ तो धनाकर सब डॉक्टर को लाया, और जगह क्यों नहीं आया? तो हमने ये बताया कि Nmo का 10 दिन का भी काम है तो हम ट्रांसलेट कर सकते हैं इसमें।
हम्म।
और मैं आपको एक बात और बोलता हूँ, आप लोग युवक हैं, संघ का बहुत सारा क्षेत्र देश में बना है, उस समय के बिहार और झारखंड से बना हुआ यही एक क्षेत्र है जो आज चल रहा है और इंडिपेंडेंटली और अच्छा से चल रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
मुझे इसके लिए बहुत सारा व्यक्तिगत जीवन में कुर्बानी देनी पड़ी, उसकी मैं चर्चा नहीं करूंगा, वैसे संक्षेप में कर भी दूं तो।
क्या जैसे जैसे मैं बता देता हूँ, जैसे सभी प्रचारक हैं तो आप भी
नहीं, मैं तो पढ़ते हुए मैं एक ऐसा काम करता था, मुझे देश भर में लोग प्रचारक मानते थे। 22 साल की उम्र से देश का जो नक्शा है, मैं 106 मेडिकल कॉलेज घूम चुका था सभी जल्दी से।
हम्म।
अभी तो एक सौ बिरासी तिरासी, अब तो कॉलेज भी 500 हो गया है।
जी।
हर जगह मैं गया, हर जगह का प्रांत प्रचारक, विभाग प्रचारक मुझे जानता था। और सारा कार्य मैंने बिना संघ से पैसा लिए हुए अपने अपने खर्चा से स्टूडेंट लाइफ से मैंने काम किया।
हम्म। कहीं पे आप प्रोफेसर भी?
हाँ, आज के दिन में मैं प्रोफेसर हूँ या नौकरी में जब गया तब, लेकिन उस समय में मेरी नई नई पत्नी एमबीबीएस ने मुझे छोड़ दिया कि आप ये Nmo आरएसएस का काम करते हैं, ये सब चीज़ नहीं चलेगा।
हम्म हम्म। तो पत्नी क्या कितने ईस्वी की बात है?
और वो छोड़ दी, उसने तलाक ले लिया। वो बस 89 की बात है, 1989, शादी के तीन महीना के भीतर छोड़। जबकि मैं उनको बताया था कि ये विवेकानंद रॉक मेमोरियल का फोटो देखते हैं ना, मैं भी ऐसा ही काम करता हूँ।
हम्म हम्म।
अब उनको मैंने Nmo नहीं, लेकिन बाद में वो Nmo की मेंबर भी अभी भी है, उसने खुद पैसा दिया था मेंबर रोल पर।
अच्छा, पत्नी अब आ गई क्या?
नहीं, पत्नी तो आप छोड़ के दूसरे की पत्नी भी हो गई, बच्चे भी हुए, लेकिन Nmo का मेंबरशिप ही उनका दिया हुआ था, मेंबरशिप रोल में उनका भी नाम है।
अच्छा अच्छा जी। अच्छा।
उन्होंने डिब्रूगढ़ में काम शुरू किया था, कोई ये परिवार के द्वारा आया था, वो भी हमारे यहाँ के मैथिल ब्राह्मण थी, जैसे मैं मैथिल ब्राह्मण हूँ, उनके पिताजी उधर पोस्टेड थे, कोई लव मैरिज नहीं था।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो एनीवे, तो मैं ये कह रहा हूँ व्यक्तिगत जीवन में भी बहुत सारी हमको झंझट इसके चलते हुआ, लेकिन इसके बावजूद मैं करते रहा।
हम्म।
हाँ, ये आपस में तो मतभेद होता है, मेरा काम करने का तरीका, आप काम नहीं करिएगा तो पोस्ट छोड़िए।
हम्म।
तो ऐसा बार बार होता रहा कि नहीं काम करने वाले इसको सत्ता का माध्यम समझते थे।
हम्म।
Nmo सत्ता का माध्यम नहीं, Nmo सेवा का माध्यम है, सेवा ही धर्म, यही चीज है।
बिल्कुल। तो अभी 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 भी Nmo सेवा का काम कर रही है?
अभी भी कर रहा है।
कितने जगह कर रही है, कितने प्रांतों में?
देखिए, मैं मैं आपको हर प्रांत में काम है, मैं आपको उदाहरण देता हूँ। अभी किसान आंदोलन चल रहा है, लोग प्लस माइनस बात कर रहे हैं, हमसे पूछा किसी ने कि जाएं, हम बोले जरूर जाओ, किसान है वहां पर, तुम उनका हेल्थ का क्यों नहीं कर सकते हो केयर।
जी जी। हम्म। हम्म।
जो सेक्रेटरी है प्रकाश पांडे, उसका गया वो वो पहले सुभाष चंद्र बोस के फॉर्म।
तो Nmo में अभी कितने लोग होंगे इनरोल?
Nmo में तो कितने हजार लोग हैं, अब ये कहना पास आप ये करके, लेकिन हमारी टोटल लाइफ मेंबरशिप करीब तीन हजार के करीब है। और एनुअल
इसका इसका कहीं कहीं संगठन का आवास जहां पर जहां से कार्य नियंत्रित होता हो?
हाँ हाँ, नहीं नहीं, कार्य नियंत्रित होता है। देखिए, हमारा फॉर्मूला दूसरा है, जो परम पूजनीय गुरु जी बोलते थे कि कार्यालय में कार्य का लय होता है। तो यद्यपि हमारे पास रांची में जमीन है, छोटा बहुत है, एक अनाथालय भी चलता है।
हम्म हम्म हम्म। आप कहाँ रहते हैं?
नहीं, मैं तो अभी बरेली में पढ़ाता हूँ, पहले रांची में मैं था जब था, तो वहाँ है शांति प्रकाश जी वगैरह हैं।
घूमते रहते। अच्छा। हम्म
और जो Nmo का पहला ऑफिस शुरू हुआ हमारे एक डॉक्टर के पॉलीक्लिनिक में शुरू हुआ, और जहाँ से रजिस्टर्ड ऑफिस वही है।
हम्म।
और इसका रजिस्टर्ड ऑफिस आप जानते हैं कि बिहार के बाहर जा ही नहीं सकता, चाहे जहाँ काम करे, चूँकि बिहार का रजिस्ट्रेशन है ये, लेकिन ये देश भर हम काम करते हैं।
तो अभी अभी करते हैं। चलिए, ये बात कर रहे थे हम धनाकर जी से। ऐसे ही कई लोगों से मैं बात करूंगा। इन्होंने संघ का जिक्र किया, उन तमाम प्रचारकों का जिक्र किया।
जो संघ में जिस परिपाटी और कार्य से होता रहता है वैसे ही कार्य होता है। इन्होंने ABVP से हट करके छात्रों के समय बचाने के लिए Nmo के तहत काम करने का जो काम शुरू किया, उसके तहत आज भी काम कर रहे हैं। लगभग कितने जिलों स्टेट स्टेट स्टेट
नहीं नहीं, इस देखिए 535 मेडिकल कॉलेज है, हमारी यूनिट होती है, इसमें 100 से ऊपर में आजकल बहुत हो गया है, हमारी यूनिट्स हैं।
अच्छा अच्छा हाँ अच्छा।
और एक बात मैं बताता हूँ कि ये एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ की हमको बहुत सारा फ्लेक्सिबिलिटी है काम करने में, चूँकि हम इसको स्वयं चलाते हैं, इसके लिए कोई संघ से हमने प्रचारक कभी नहीं माना, सो स्वयं हम काम करते हैं।
अच्छा। मगर आप प्रचारक की तरह तो हैं क्योंकि
हाँ हाँ हम लोग काम करते हैं इस तरह के हैं। और ये मतलब संघ का जो दूसरा कोई ऑर्गेनाइजेशन है ABVP वगैरह, उससे थोड़ा अलग है, थोड़ा अलग, चूँकि हेल्थ का मामला है ना, तो इसमें हमें कार्य करने की स्वतंत्रता है।
वन टू हो रहा है ना, हम्म ठीक है जी जी जी
हम संघ से आइडियोलॉजिकली हम जुड़े हुए हैं, ऑर्गेनाइजेशनली हम नहीं जुड़े हुए हैं, ये बात मैं आपको बताता हूँ।
जी बिल्कुल जुड़े हुए हैं। ओ
हम आइडियोलॉजिकली जुड़े हुए हैं, यही अभिप्रेत था डॉक्टर आबाजी थट्टे को। और अधिकांशतः हम लोग यही हैं, यद्यपि हम लोग में कुछ लोग हैं जो servant is faithful than master, उनका पर्पस संघ नहीं है, उनका पर्पस हमारे भीतर भी कुछ लोग हैं कि इसके थ्रू हम कौन मिनिस्टर के पास पहुंच जाएं, हम कौन कौन से पद पर पहुंच जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे एक आध दो लोग आते हैं कभी, उस बात को भूल दिया जाए, वो भी अच्छे आदमी हैं, आज न कल वो भी आएंगे और कल वो करके जो अच्छा देश बनेगा, स्वस्थ बनेगा, स्वस्थ भारत ही समर्थ भारत होगा। Healthy nation will be wealthy nation.
ये ये Dhanakar जी इतने गति में बातें कहते हैं क्योंकि समय का एक मर्यादा होता है और Raj anand ji कैमरे के पीछे कैमरा संभाल रहे हैं, उनका हाथ दर्द कर गया होगा, <laughs> उनको हम बहुत बहुत धन्यवाद कहेंगे। उन्हीं के तरफ से मिलाना हुआ धनाकर जी से, परिचय पहले भी था मगर सोचे आज बात कर लेता हूँ। उन Nmo के तहत जो चलने वाली बातें हैं, जो काम है, वो काफ़ी बातें बताई, कई सरसंघ चालकों का नाम जुड़ाया कि हमने इन इन लोगों के साथ काम किया, उनमें से कुछ अच्छी बातें निकल कर, कई अच्छी बातें निकल कर आई है। जो Nmo की बातें जो लोग नहीं जानते हैं वो लोग इस माध्यम से इसके जो संस्थापक या स्थापना करने वाले धनाकर जी से हमें जानने के लिए मिला। दरभंगा से MBBS किए हैं, रहने वाले कहाँ के हैं? लहरी
मैं फारबिसगंज, पूर्णिया, अररिया जिला का मैं वासी हूँ।
फारबिसगंज वासी हूँ, फारबिसगंज के रहने वाले हैं, बिहार में ही आ, है। अभी के लिए इतना ही कहेंगे, Jhakas Bharat देखते रहिए। Raj anand ji को फिर से धन्यवाद और Jhakas Bharat से मैं रविकांत।
धन्यवाद।